दुनिया में हर इंसान काम्याब होना चाहता है हर इंसान चाहता है कि एक दिन काम्याबी उसके कदम चूमे और काम्याब होने के दो रास्ते हैं पहला रास्ता जहां संघर्ष करना पड़ता है जहां मुश्किलों से लड़ना पड़ता है और दूसरा रास्ता जहां सब बैठे बिठाये मिल जाता है बिना किसी मेहनत के बिना किसी मुश्किल बिना किसी चुनौती का सामना किये तो सोच ये, अगर आपको कोई मेहनत न करनी पड़े, कोई संघर्ष न करना पड़े, किसी मुश्किल, किसी चुनौती का सामना न करना पड़े, आप बस सोच लें किसी चीज़ के बारे में और वो आपको बिना मेहनत, बिना मुश्किल के मिल जाए, तो कैसा होगा आप में से कुछ लोग कहेंगे दुनिया में इससे बहतर क्या हो सकता है दुनिया में इससे बढ़िया क्या हो सकता है लेकिन एक बार ये भी सोच के देखिये कि सब मिल तो गया लेकिन खुदा ना खासता अगर किसी दिन जिन्दगी में कोई मुश्किल आ गई किसी चुनौती का सामना करना पड़ गया तो क्या आप में वो हिम्मत होगी जो उस मुश्किल से लड़ सके क्या आप में वो ताकत होगी जो उस चुनौती का सामना कर सके नहीं, बिल्कुल नहीं मुश्किलों से लड़ने की ताकत मुश्किल रास्तों पर चलने से पैदा होती है अगर आपने मुश्किलों का सामना नहीं किया अगर आपने चुनौतियों को सुईकार नहीं किया तो आप में हिम्मत, आउसला और खुद पर यकीन कभी पैदा नहीं होगा आपकी मुश्किलें, आपका दुख, आपका दर्द, आपके रास्ते में आने वाली परिशानियां आपके सचे दोस्त हैं हर मुश्किल, हर परिशानी हमें मौका देती है खुद को बहतर बनाने का, खुद को एक लिवल उपर उठाने का चुनोचियों से लड़े बिना, दर्द से गुजरे बिना, दुनिया में आज तक कोई भी अपनी मन्जल, अपने मुकाम तक नहीं पहुचा पिंजरे में रहने वाले शेर को अगर जंगल में छोड़ दिया जाए, तो भे जंगल में एक दिन भी नहीं रह पाएगा क्योंकि शेर पैदा होने से कोई शेर नहीं होता, शेर बनने के लिए पिंजरे से बहार, जंगल में खत्रों से लड़ना पड़ता है, सिंदगी की चुनोचियों का सामना करना पड़ता है, मुश्किलों से लड़ना सीखना पड़ता है, शेर बनने के लिए शिकार करना पूसने लगते हैं, कभी किस्मत को, तो कभी भगवान को, लेकिन उपर वाले का खेल ऐसा ही है, निराला है उसका खेल, जब उसे आपकी इम्मत बढ़ानी होती है, जब उसे आपको बहतर बनाना होता है, जब उसे आपको जगाना होता है, तो वो भेज देता है एक मुश्कि आपकी तरफ आप जिन्दगी में आज जो भी है और जहां भी है अगर आप वहाँ से पीछे मुण के देखेंगे तो ये पाएंगे कि जिन्दगी में मुश्किलें पहले भी आई थी जिन्दगी में परिशानियां पहले भी आई थी लेकिन जिन्दगी रुकी नहीं और आप वो सारी दिक्कतें पार करते हुए आज यहां तक पहुँचे हैं तो आज भी जिन्दगी में अगर कोई मुश्किल है आज भी जिन्दगी में अगर कोई दिक्कत, कोई परिशानी है तो जिन्दगी यहां भी नहीं रुकेगी मांगिए कि आपको हर मुश्किल से लड़ने की हिम्मत मिले। आप कर सकते हैं हर मुश्किल का सामना, आज भी और आगे भी। अगर आपका सपना और आपके सपने के पीछे का कारण बड़ा है, अगर आपका होसला आपके सपनों के साथ खड़ा है, अगर काम्याब होना आपके लिए सांस लेने जतना जरूरी है, तो आप दुनिया की हर मुश्किल, हर परेशानी, हर समस्या, हर मुसीबत का हल्ट होंड सकते हैं अगर आपने दर्द को दवा बना लिया अगर आपने मुश्किलों को गले लगा लिया तो जिन्दगी भी आपको गले लगा लेगी और आप ये कर सकते हैं क्योंकि आपको जिन्दगी मिली है और जिन्दगी उन्हीं को मिलती है जिनमें जिने का होसला होता है जिनमें मुश्किलों से लड़ने की हिम्मत होती है जरूरत है इस होसले इस हिम्मत को पहचानने की इसे जगाने की जिस तरह सोना आग में तब के कुंदन बनता है उसी तरह मुश्किलों और परिशानियों से लड़कर ही इनसान लायक बनता है नायक बन अगर जिन्दगी में कुछ करके दिखाना है अगर जिन्दगी में कुछ बन के दिखाना है तो होसलों में हिम्मत चाहिए जिसमें ताकत चाहिए इरादों में मजबूती खून में जुनून चाहिए और आप यह हिम्मत, यह ताकट, यह मझबूती ये जुनुन चाहते हैं तु मुश्किलों को हाँ कह दीजिए चुनौतियों को हाँ कह दीजिए भर दर्द, हर परेशानी को हाँ कह दीजिए आने दीजिए इन्हें अपनी तरफ और आँख से आँख मिलाकर इनका सामना कीजिए जिस दिन आपने मुश्किलों को हां कह दिया जिस दिन आपने दर्ब से परिशानी से भागना बंद कर दिया जिस दिन आपने आसमान को, किसी भगवान को, किसी इनसान को अपनी परिशानियों के लिए कोसना बंद कर दिया जिस दिन आपने मान लिया कि ये मुश्किल खुद को बेहतर बनाने का एक बेहतरीन मौका है उसी दिन जिन्दगी में जादू हो जाएगा उसी दिन जिन्दगी में चमतकार हो जाएगा उसी दिन से बदलने लगेगी आपकी जिन्दगी